आप सभी का एवार फिर से बहुत बहुत सागत है आज का वीडियो है यह कोड 509 का ही है और इसमें हमने जो कोशन दिया है यह आपका इंपोर्टन कोशन है और कोशन को पहले हम देख लेते हैं कि कोशन क्या है दिखिए समाजी के विज्ञान में अंतर विशयक एवं एकिक प परिपेख्ष से आप क्या समझते हैं देखिए इसी तरह के कोशन से अग्जाम में जर्नली पूछे जाते हैं जो हमें बहुत कर्फ्यूज करते हैं समाजी के विज्ञान में अंतर विशयक इसको धियान दीजेगा अंतर विशयक और एकी कृत ठीक है यह दो शब्दों को करता हैं समाजी करना का अंतर विशयक कर देखिए harमता आपको समाजी सक्या willing में क्या मतलब अंतर विशयक का मतलब मतलब होता है कि इनके अंदर सब्जेक का करना देखिए समाजी के विज्ञान का जो हम अध्यान करते हैं तो समाजी के विज्ञान के जो विशय होते हैं उनका संबंद समाजी के विज्ञान के विशय होते हैं उनका संबंद और उसके छेत्रों का संबंद साथ ही साथ समाजी के विज्ञान के जो अर्न विशय होते है उनके साथ भी संबंद बनाके रखता हुंका मद्यान करते हैं मतलब कि समाजिक विध्यान में यदि हम समाजिक विध्यान के छेत्र होते हैं जो विशय होते हैं अगर हम यहां पर बात करते हैं भूंगोल की कि हम समाजिक विध्यान का एक छेत्र एक विशय क्या हो गया भूं कि जैसे यहाँ पर हम ले लेते हैं आपका भौतिक भुंगोर भॉतिक विज्ञान का भी जो अध्यान कौन करता है समाजी विज्ञान में क्या पढ़ते हैं ुसके इसलिए कहा जाता है कि से समाजिक विज्ञान समाजी विज्ञान के जो छेत्र नगांवा विज्ञान में प्राइब अब यहाँ पे अंतर विशयत में हम देख लेते हैं, अंतर विशयत का मतलब मैंने आपको बताया कि अपने subject के छेत्र के अलाबा, विशय के अलाबा, दूसरे छेत्र के विशयों का अध्यान करना, ठीक है ना, यानि कि यहाँ पे एक मैं example ले लेती हूं, जैसे मैं यहाँ प इसे हैं, उसकी प्रकित जो होती है, इतिहास की होती है, मतलब यहाँ पे इतिहास से संबंद सिर्फ इतिहास के subject से नहीं है, कि सिर्फ history, यानि जो एक history है, जिसमें हम युद्धों का, पुराने समय के कालों का, पुराने लोगों का वर्णन करते पढ़ते हैं, यहाँ पे इतिहास का रिलेशन हिस्ट्री यानि पुराने समय से एक कोई चीज उस समयकार में कैसी थी, उसका प्रादुर्भा, उसका विकास कैसे हुआ, तो जैसे अंतर विशेप में मैंने एक content, एक subject, एक point ले लिए इतिहास है, अब इतिहास में मैं कह सकती हूँ, इतिहास मैं पढ सकती हूँ, इसके अंतर विशेप मैंने इतिहास पढ़ा, मैंने भूंगोल का भी इतिहास पढ़ा, ठीक है, अब आप कहेंगे भूंगोल का इतिहास, आप समझ रहे हूँगे, मैं यहाँ पे नागरिक सास का भी इतिहास पढ़ती हूँ, तो एक ऐसा subject, यानि समाजिक अपने के छह को तो संबंध, ड़ता ही रखता है रखता है, अपने के विशेओं से Um setting इंसे भी संबंद मना के रखता है उनका भी अध्यं करता है , वही अंतरों भी आ कहलाता है itiak साथ में यहां पे अम भासा का भी हम इतिहास पढ़ते हैं ठीक है ना, जोदि यह शब्जेक्ट के इतिहास का इतिहास का हिस्सवास के है किस तरह से इतिहास कैसे इतिहास कि यूँ से इंगे तो इस तड़े से अंधर के न्तर भी जान के उनके साथ उनके शाथ में जो के भी विशय होते हैं चेत्र के जो होते हैं उनका अध्यान हम करते हैं अब हम यहां पर देख लेते हैं एक क्रित विशय से क्या मतलब है आप एकी में कखेने मैं इस ऐसे करें उनल स को शोड़ी हम है कर दे कर सकते हैं और हमादय इतनी पूरी कुछिश हो ती है उनल कर दिया जा एक अत्मक रूप से जिया जाए और देना साउ मुझ हो दानें विखन taken के आपको प्रपीन रिक्रमान प्राइण परिसेंड पूह था की कृट में हम ले देने हैं तो यहां पर लिए भोजन को आपको भी ऐसे इसमह भापर समझाना होगा पहले अदर पूह सब्सक्राइब करें तो बोजन में क्या होता है सबसे पहले उत्पादन होता है यानि खाना हमें कहां से मिलता है फसल से मिलता है तो सबसे पहले इसको उत्पादन से जोड़ देते हैं अब किसी चीज क्या हुआ क्रयब विक्रे चलता है ठीक है ना क्या चलता है क्राय विक्रे चलता है अब जब किसी चीज का क्राय विक्रे चलेगा फिर बिन्योग होगा तो यह सभी जो चीजे हैं किस से रिलेटेड हैं यह सभी चीजे जो हैं अर्द सास्त से रिलेटेड हैं किस से हैं अर्द सास्त से हैं तो भोजर को हम किस कि बोजन को में इसको घ्रिए कर देती हूं कि यहां फिर लिखेंगे क्योंकि हम ने आप यहां पे जोड़ देते हैं किस से जोड़ देते हैं किसे जोड़ दए झाल कि हमने इसमें समाज भी जोड़ दिया क्योंकि सब्गी चीजे भोजन की जोरों तो सभी को पढ़ती है तो अब बताइए कि जोरों किसे रिलेटेड हो गया अगर आपका समाज सास्त्र से लिए से हो गए समाज सास से ईडह हो गए है तो हमने देखा एक भिधित हमने पहले भोजन के बारे में पूड़ी आंतकारी मिली जहां होते हैं कि समास सास में पढ़ा स्वाएं लिए यहां पे कंटेंट लिखते हैं घोजन को किसे करते हैं यह Спब्रन ब्रिद्धी हो गई मांगा हो गया बिद्धी हो गया बजट हो गया क्योंकि अब बनाया जाता है। यह सब इस चीज हैं किस में पढ़ी मुझे कि ने पढ़ने पड़ दी किसमें जानते हैं राजनीत सास्त में पढ़ते हैं। यानि हमने एक content को लिया एकिक्रित रूप से संबंधित यह होता थे समाज ईंदर्गत हंतर्गत समाजिक विज्ञान के अंतरगत अब यहीं पर हम इसको और बड़ा करेंगे अब यहीं पर देखे यहदि आप भोजन के बारे में आप यहां पर करें कि शुद्ध भोजन जो होता है कैसे होता है साफसफाई किस तरह से रखी जाए किस तरह से उसको पकाया जाए भोजन को हम आगे बढ़ते हैं तो किसमें इसको पढ़ेंगे हम इसको ग्रीव विज्ञान में पढ़ेंगे लेकिन यही पर हम विज्ञान को भी ले सकते हैं अब भोजन को किस तरह से पकाया जाए कि इतनी मात्रा में पकाया जाए कि उसकेFit में बेकारने लिन बीटियां के कि तरह उते हैं अब यह कहना चाह रहे डी एक करत विजयां का मतलब ही होता है एक एक करके परना एक तरह मैं एक जास्थ currently प्रते हैं लेकर उसके माइने अलग होते हैं बोजन को वा मैं अलग होते हैं। बोजन को किस तरह से तरह से पकाना चाहिए। हम पढ़ते हैं। किस तरह से उसको पकाया जाये, कितने बिट्यमिन धूर्वे देन विष्ग बसा है किस चीज़ किस बोचन में वीपोषद निए, कितनी जवशनी जवरत होता है इसी तरह से अफ़ा सकते हैं हम ने गूर का जीक्रि महिन ही जिक्रि तो हम आवधार्ना को कि अवधार्ना का मतलब ही होता है अवधार्ना का मतलब ही होता है कि बहुत चीजों को ले के चलना और हमने एक विभिन विष्यों से जुड़ी होती हैं लेकिन हम पढ़ते सिर्फ एक चीज़े बोजन के बारे में तो जो यह अवधारना को अध्यान के बिभिन चेत्र हैं और यह चेत्र हमें कहां मिलते हैं पढ़ना को मिलते हैं तो यह एक अधर पर पेक्ष हो गया और अंतर विज्विजान में अंतर पर प्यक्ष क्या कहराता है मुझे रखता है कि बेरा इंप्रेंट्टी इस आपके बिए हो सकता है तो यह वीडियो कैसा जरूर बताएं अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और शेयर भी करीईगा साथ में कमेंट्स भी करिएगा और चैनल के सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर देजये चलिए फिर नेश्ट वीडियो के साथ हम आपसे जुरूर बताऊंगे तो नेश्च वीडियो के साथ उन्हीं मुलते हैं तब तक किरेश्ट केया बाई